दोस्तों, एक और पॉपुलर कंपनी का IPO आ रहा है जिसका नाम है kalyan jewellers. अब kalyan jewellers को तो सभी लोग जान गए हैं। पिछले चार पांच साल में हमने इतने एडवर्टीजमेंट्स देखे हैं जिसके अंदर हमने अमिताभ बच्चन को देखा है, जया बच्चन को देखा है, कैटरीना कैफ को देखा है। इवन साउथ इंडिया में भी काफी फिल्म स्टार्स इनके ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। इसके साथ साथ हम इंडियंस की थोड़ी सी फैंटेसी तो है, एक थोड़ा सा सॉफ्ट कॉर्नर है गोल्ड की तरफ। और हमने पास्ट में भी देखा TITAN जैसी कंपनी जिसका ब्रांड है तनिष्क, उसने कई करोड़पति बनाए हैं शेयर्स के अंदर। राकेश झुनझुनवाला की वेल्थ क्रिएशन में बहुत बड़ा हाथ रहा है TITAN के शेयर का। तो सवाल यह उठता है कि क्या kalyan jewellers इस तरीके का कमाल दिखा पाएगी जो TITAN ने दिखाया? तो इसके लिए हमें इस कंपनी को थोड़ा सा बारीकी से समझना होगा। मेरे को एक चीज थोड़ी सी वरी कर रही है, इस कंपनी के ऊपर साढ़े तीन हजार करोड़ का लोन है, लेकिन क्या रेवेन्यू नंबर्स, क्या प्रॉफिट नंबर्स उसको सपोर्ट करते हैं? किस तरीके की इनकी स्ट्रेटेजी है, क्या इस कंपनी की स्ट्रेंथ्स हैं, वीकनेसेस हैं, अपॉर्चुनिटी किस तरीके की है, थ्रेट्स क्या हैं इनके लिए, साथ में वैल्यूएशन ये किस तरीके की मांग रहे हैं, ये सारी ही चीज हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। नमस्कार, मेरा नाम है मुकुल, आप देख रहे हैं asset yogi। वीडियो में बने रहिए। दोस्तों, पहले भी कई बार बात कर चुके हैं कि IPO में अप्लाई करने का बेस्ट तरीका होता है कि आप डीमैट अकाउंट के थ्रू अप्लाई करें। अब डीमैट अकाउंट खोलने का लिंक भी मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। साथ में IPO में अप्लाई कैसे करना है उसका भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, आप वो भी देख सकते हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम कंपनी और उसका बिजनेस समझते हैं। जैसा कि नाम से ही पता लगता है कि ये jewellery Business के अंदर है, तो ये gold, studded and other jewellery products बनाते हैं, जिसकी ये डिजाइन, मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग खुद ही करते हैं। गोल्ड jewellery से इनको जो मेनली रेवेन्यू आता है वो करीब 75% का आता है। लगभग आप ये हर साल में देखेंगे 74-75% की रेंज में ही आता है। तो गोल्ड jewellery ही इनका मेन प्रोडक्ट है। उसके बाद स्टडेड jewellery जैसे कि डायमंड्स और दूसरे तरीके के जो स्टड्स होते हैं उनसे इनको रेवेन्यू आता है करीब 23% का। और इसके अलावा बाकी की जो jewellery है उससे बहुत नेग्लिजिबल यानी कि 2% का ही रेवेन्यू आता है। One of the largest jewellery companies in India, largest तो हमें पता ही है, अब आज की डेट में TITAN हो चुका है, सबसे बड़ा ऑर्गेनाइज प्लेयर है जिसका ब्रांड है तनिष्क। लेकिन TITAN खाली jewellery कंपनी नहीं है, वो एक्सेसरीज भी बनाती है, वॉचेस भी बनाती है। अब इनके 107 शोरूम्स हैं आज की डेट में 21 स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज के अंदर। 30 शोरूम्स इनके मिडल ईस्ट में भी हैं। ऑनलाइन भी ये बेचना शुरू कर चुके हैं। यहाँ पे कैंडियर डॉट कॉम करके इनकी कंपनी है, इसके अंदर भी इनका रेवेन्यू जंप पिछले 2-3 सालों में सिग्निफिकेंट हुआ है। इनको करीब आज की डेट में 40-45 करोड़ का रेवेन्यू यहां से आ जाता है, लेकिन ओवरऑल रेवेन्यू में तो वो बहुत ही इनसिग्निफिकेंट है। टोटल रेवेन्यू इनका 10,000 करोड़ की रेंज में आता है, तो उसके सामने तो 40-45 करोड़ बहुत ज्यादा नहीं है। लेकिन ऑनलाइन इनके लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटीज डेफिनेटली हो जाती है।
और ये हाइपर लोकल ज्वेलरी कंपनी के फॉर्म में उभर के आई है। और यहाँ पे हाइपर लोकल ज्वेलरी का हम एक बार मतलब समझ लेते हैं। पहली बात तो ये लोकल आर्टिजन्स के साथ, यानी कि अगर दिल्ली में शोरूम बन रहा है तो ये यहाँ के टेस्ट के हिसाब से ही यहाँ की ज्वेलरी डिजाइन करेंगे। साउथ में अगर कोई बन रहा है, कोई केरला के अंदर अगर उनका शोरूम बन रहा है तो वो वहां के आर्टिजन से ही मैन्युफैक्चर करवाएंगे, वहां के टेस्ट के हिसाब से करवाएंगे। और इसके साथ साथ ये लोकल स्टोर्स भी बना रहे हैं आज की डेट में। एक शोरूम हो गया, उसके साथ ये लोकल माई कल्याण सेंटर्स भी बना रहे हैं, उसकी भी मैं अभी आपसे बात करता हूं। माई कल्याण सेंटर्स इनको हाइपर लोकल प्ले में और ज्यादा इफेक्टिवली हेल्प करता है। करीब 17% रेवेन्यू आते हैं इनको यहां से। अब ये माई कल्याण सेंटर्स क्या है, मान लीजिए एक बड़ा शोरूम है, उसके अराउंड करीब 7 माई कल्याण सेंटर्स रहेंगे। और ये जो माई कल्याण सेंटर्स हैं ये कस्टमर सर्विस सेंटर्स की तरह ऑपरेट करते हैं, जिससे इनको बहुत ज्यादा रीच मिल जाती है, एक नेबरहुड ज्वेलर की तरह ये काम कर सकते हैं। इसके अलावा this was one of the first jewellery companies जिन्होंने बीआईएस हॉलमार्क्ड ज्वेलरी ही रखना शुरू कर दिया सारी की सारी। अब देखिए गोल्ड ज्वेलरी के अंदर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है कि उसके अंदर इंप्योरिटी हो जाती है। ऐसा कहा भी जाता है कि आप जिस ज्वेलर से खरीदते हैं उसी को आप वापस कीजिए, क्योंकि वही आपके सही दाम लगा सकता है। तो इंप्योरिटी का बहुत बड़ा इशू होता है गोल्ड के अंदर। तो इन्होंने कहा कि हम बीआईएस हॉलमार्क ज्वेलरी ही रखेंगे सारी की सारी। इसके साथ साथ इन्होंने प्राइस टैग्स लगाने शुरू करे ट्रांसपेरेंट, क्योंकि गोल्ड ज्वेलरी के अंदर ये सेकंड इशू होता है कि आपके चार्जेस अच्छे से आपको एक्सप्लेन नहीं किए जाते हैं, तो वो भी एक ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए इनको क्रेडिट मिलता है। Awarded the India's most preferred jewellery brand in fiscal 2020। अब Promoters एंड Shareholding की बात करें तो कंपनी बनी थी 1993 में, जब इन्होंने पहला शोरूम खोला था थ्रिसूर केरला के अंदर। साउथ इंडिया में ही इन्होंने पहले अपना एक्सपेंशन शुरू करा। अगर हम आज की डेट में करंट Shareholding देखें इनकी, तो मिस्टर टी एस कल्याण रमन इनके मेन शेयर होल्डर हैं, जो आज की डेट में सीएमडी भी हैं। इनके पास करीब 24.52% के शेयर्स हैं और इनके फैमिली मेंबर्स के पास भी आप इनका शेयर ब्रेकअप देख सकते हैं। और एक इन्वेस्टर है हाई डेल करके, जो वारबर्ग पिनकस की कंपनी है, उन्होंने करीब 32% का शेयर लिया हुआ है इसके अंदर। अब अगर हम प्री इशू और पोस्ट इशू की बात करें तो इशू आने से पहले हमने देख लिया कि प्रमोटर ग्रुप के पास 67.99% के शेयर्स हैं और पब्लिक के पास यानी कि हाई डेल के पास आज की डेट में करीब 32% के शेयर्स हैं। तो इसमें से कुछ शेयर्स तो ये लोग अपने भी बेच रहे हैं, यानी कि मिस्टर कल्याण रमन अपने इतने शेयर्स बेच रहे हैं, तो इनका पोस्ट इशू, इशू आने के बाद इनका करीब जो स्टेक रह जाएगा वो 20.94% का रह जाएगा और टोटल प्रमोटर ग्रुप का रह जाएगा 60.53% का, और पब्लिक का शेयर्स बढ़ के हो जाएंगे 39.47% के, जिसमें से हाई डेल का जो रिडक्शन है वो अभी 32% है। इसमें से ये कुछ शेयर्स बेच देंगे, इनका शेयर परसेंटेज घट के रह जाएगी 26.36% की। चलिए अब हम इनके क्विकली Financials देख लेते हैं, थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे हम यहाँ पे। अभी हमने देख लिया कि कंपनी ब्रांड जरूर क्रिएट कर रही है, लेकिन वो कैसे कर रही है और Financials उसको सपोर्ट करते हैं या नहीं, वो बहुत जरूरी हो जाता है।
यहाँ पे देखिए 10,580 करोड़ के इनके रेवेन्यूज थे 2018 में, जो घट के रह गए 9,814 करोड़, माइनस सेवन परसेंट का यहाँ पे गिरावट हुई। अब ये क्यों हुई? 2018 में साउथ इंडिया के अंदर जहां पे इनके मैक्सिमम शोरूम्स हैं वहां पे फ्लड्स आए थे, उसकी वजह से इनको गिरावट देखने को मिली रेवेन्यूज के अंदर, और प्रॉफिट्स के अंदर तो बहुत ही ज्यादा गिरावट देखने को मिली। अब ऐसा क्यों? देखिए ये बेसिकली एक ऑफलाइन प्लेयर है। ज्वेलरी आज भी लोग शोरूम्स में जाके खरीदना पसंद करते हैं, ऑनलाइन उतना पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पे फिक्स्ड कॉस्ट बहुत ज्यादा हाई है इनकी, और साथ में इन्होंने लोन भी काफी लिया हुआ है, तो फाइनेंस कॉस्ट यानी कि इंटरेस्ट कॉस्ट भी इनके लिए फिक्स्ड है, तो वो तो इनको भरना ही भरना है फिक्स्ड कॉस्ट। तो जरा सा भी गिरावट होती है, 5 से 7% की भी अगर रेवेन्यू में गिरावट होती है तो प्रॉफिट के अंदर बहुत ज्यादा गिरावट आ जाती है। 2020 के अंदर इन्होंने वापस से रिकवरी करी, इनकी रेवेन्यू बढ़ गई करीब 3.7% की और प्रॉफिट में एक अच्छा खासा उछाल आया। इनका प्रॉफिट लगभग बराबर हो गया, जितना इनको 2018 में प्रॉफिट आया था उतना ही 142 करोड़ का इनको प्रॉफिट आ गया। लेकिन ये जो नंबर्स हैं ये अभी भी इतने सिग्निफिकेंट नहीं है। आप देखिए ये बहुत ही कम नेट मार्जिन जो इनका आप देखेंगे एक डेढ़ परसेंट पे ये ऑपरेट कर रहे हैं आज की डेट में। उसका सबसे बड़ा कारण क्या है, आप देखिए इनके ऊपर लोन बहुत ज्यादा है, 4000 करोड़ का लोन 2018 में, 3788 का करोड़ 2019 में, और अभी भी हम 2021 की भी बात कर लें तो 3600 करोड़ से ज्यादा का लोन है इनके ऊपर। खैर ये तो हुई लोन की बात, लेकिन सवाल ये उठता है कि ये लोन नेटवर्थ से कितना कंपेयर करता है। नेटवर्थ आप इनकी देखें तो 2057 करोड़ की है, debt to equity more than 1 हो जाता है, अगेन हमारे लिए एक वार्निंग साइन हो जाता है यहाँ पे। इसके साथ साथ अगर हम 2021 के रेवेन्यू नंबर्स देखें तो वहां पे भी काफी गिरावट देखने को मिली है, माइनस ट्वेंटी सेवन परसेंट। और इसमें मैं इनको तो खैर दोष नहीं दे सकता क्योंकि यहाँ पे कोविड नाइनटीन में बहुत सारे बिजनेसेस डाउन हुए हैं, उसी का रीजन है कि यहाँ पे इनका रेवेन्यू डाउन हुआ है और प्रॉफिट भी काफी कम हो गया, नेगेटिव में चला गया। अब देखिए यहाँ पे ये जो 2021 के नंबर हैं ये थोड़े से कम वरी वाले हैं, ये बिजनेस तो पिक कर जाएगा, लेकिन आप देखिए अगर हम 2020 के नंबर्स भी देख लें उस हिसाब से इनका जो लोन है वो बहुत ज्यादा है। इनके प्रॉफिट नंबर्स अगर एक सौ चालीस डेढ़ सौ करोड़ के ये प्रॉफिट कर रहे हैं तो तीन साढ़े तीन हजार करोड़ का लोन उतारने में इन्हें कितना ज्यादा टाइम लग जाएगा उसका हमें अंदाजा लगाना है मेनली तो। और साथ में नेटवर्थ भी इतने ज्यादा लोन को सपोर्ट नहीं करती है। तो अब हमें देखना होगा ये जो IPO आ रहा है इस पैसे से ये क्या करेंगे, क्या ये बहुत सारा लोन उतारेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। वैल्यूएशन देखें किस हिसाब की मांग रहे हैं। 2021 के हिसाब से देखें तो प्राइस टू बुक वैल्यू ये मांग रहे हैं 3.55, 2020 के हिसाब से मांग रहे हैं 3.38। Industry का पीबी जो है, Industry ये बेसिकली अपने आप को TITAN से कंपेयर कर रहे हैं तो उसी का लिया है इन्होंने। अब ऑब्वियसली TITAN एक प्रीमियम स्टॉक है, उसका काफी ज्यादा शेयर प्राइस चल रहा है, प्राइस टू बुक वैल्यू उसकी 19.59 चल रही है।
अब प्राइस अर्निंग रेशियो अगर हम इनकी 2021 के हिसाब से देखें तो नेगेटिव हो जाती है, क्योंकि इनकी अर्निंग्स ही नेगेटिव हैं। फाइनेंशियल ईयर 2020 के हिसाब से देखें तो भी ये प्रीमियम मांग रहे हैं, प्राइस इज टू अर्निंग ये 58.39 का मांग रहे हैं। TITAN का चल रहा है आज की डेट में करीब 87 का। खैर ये तो हो गई इनकी वैल्यूएशन की बात। अब हम देखते हैं किस तरीके की अपॉर्चुनिटी है आने वाले टाइम में गोल्ड ज्वेलरी मार्केट के अंदर, स्पेशली ऑर्गेनाइज्ड मार्केट के अंदर। पहले हम Industry एनालिसिस कर लेते हैं। Indian domestic jewellery retail market को अगर हम देखें, यूएस डॉलर बिलियंस में ये सारे फिगर्स दिए हैं, ये ऑन एन एवरेज 8 9 10 परसेंट का बढ़ रहा था पिछले 4-5 सालों से, और आने वाले टाइम में भी ऐसे ही प्रेडिक्शन लग रहे थे 11% 10% से इंक्रीज होने के, लेकिन कोविड 19 के चलते काफी गिरावट आई 2021 के अंदर। तो लेकिन वो चीज जल्दी रिकवर होने की आशंकाएं हैं। आने वाले 5 साल में हम 19% की ग्रोथ देखने को मिल सकती है हमें। दूसरा, ऑर्गेनाइज्ड वर्सेस अनऑर्गेनाइज्ड मार्केट को भी हमें जरूर स्टडी करना होगा, गोल्ड मार्केट को। अब देखिए कितनी तेजी से 2020 के और 2007 के नंबर अगर हम कंपेयर करें तो खाली 6% ही ऑर्गेनाइज्ड मार्केट थी 2007 में, जो बढ़ के 32% हो गई है। यानी कि ब्रांडेड शोरूम्स में गोल्ड खरीदना आजकल लोग ज्यादा प्रेफर कर रहे हैं, और ये बढ़ के फर्दर 2025 में ये नंबर 37% तक हो जाएगा, यानी कि ऑर्गेनाइज्ड मार्केट का बेटर आउटलुक है। कॉम्पिटिटर एनालिसिस करें तो TITAN को ये मेनली अपना कॉम्पिटिटर मान रहे हैं। अगर हम यहाँ पे रेवेन्यूज देखें तो kalyan jewellers के 10,000 के करोड़ के आसपास रेवेन्यू है, TITAN के 21,000 करोड़ के हैं। एप्पल टू एप्पल कंपैरिजन नहीं है यहाँ पे, क्योंकि TITAN वॉचेस और एक्सेसरीज भी बेचता है, Kalyan Jewellers mainly jewellery business के अंदर है। रिटर्न ऑन नेटवर्थ काफी कम है kalyan jewellers का, ध्यान देने वाली बात है। क्यों? क्योंकि डेट बहुत हाई है, जो मैंने आपको पहले भी कहा। TITAN का 22.38% रिटर्न ऑन नेटवर्थ निकल के आता है। उस हिसाब से हमने ऑलरेडी वैल्यूएशन की बात कर रही कर ली है कि ये प्रीमियम तो मांग रहे हैं, जिस हिसाब से इनकी अर्निंग्स हैं उस हिसाब से जो ये प्राइस मांग रहे हैं वो एक प्रीमियम मांगना चाह रहे हैं। चलिए अब हम क्विकली इनका स्वॉट एनालिसिस करते हैं। स्ट्रेंथ अगर हम इनकी देखें तो इन्होंने ब्रांड एस्टैब्लिश किया है, इसमें तो खैर दो राय वाली बात नहीं है। हम में से काफी लोग kalyan jewellers को शायद पहले नहीं जानते थे, अब काफी ज्यादा जो फिल्म स्टार्स इनके ब्रांड एम्बेसडर्स बने हैं उसकी वजह से काफी लोग इनको जानना शुरू कर चुके हैं। इन्होंने करीब 888 करोड़ मार्केटिंग और एडवर्टाइजिंग में स्पेंड करे हैं पिछले 3 सालों में। One of India's largest jewellery companies, ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, TITAN के बाद ये नंबर 2 पे आ जाती है। हाइपर लोकल स्ट्रेटेजी इनकी काफी बड़ी स्ट्रेंथ रही है। ये जो इन्होंने माई कल्याण सेंटर्स बनाए और ये जो लोकल आर्टिजन्स से ये मैन्युफैक्चरिंग करा रहे हैं, तो बेसिकली नेबरहुड ज्वेलर की तरह ये उभर के आ रहे हैं। एक्सपीरियंस Promoters हैं, काफी टाइम से यही काम कर रहे हैं। लीडरशिप भी अभी आज की डेट में जो सीईओ लेके आए हैं और बाकी के भी जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं काफी प्रोफेशनल्स को ये लेके आ रहे हैं। इफेक्टिव इंटरनल कंट्रोल प्रोसेसेस बनाए हैं। वीकनेसेस की बात करें तो देखिए जैसे साउथ इंडिया के अंदर अभी जो फ्लड्स आए थे, अगर इनका कंसंट्रेशन हो जाता है एक ही जगह पे ज्यादा शोरूम्स का, तो वो एक इनके लिए वीकनेस हो जाती है।
Debt to equity more than one है, ये सबसे बड़ी वीकनेस है मेरे हिसाब से आज की डेट में। डेट बहुत हाई है जिस पे इन्हें बहुत ध्यान देना होगा। लो नेट प्रॉफिट मार्जिन हो गए हैं, एक डेढ़ परसेंट पे ये ऑपरेट कर रहे हैं आज की डेट में। अपॉर्चुनिटीज की बात करें तो ये शोरूम का नेटवर्क अपना और ज्यादा एक्सपेंड कर सकते हैं। साउथ इंडिया में अगर आज की डेट में ज्यादा कंसंट्रेशन है, ये ऑल इंडिया अपना फैला सकते हैं शोरूम्स का नेटवर्क। साथ में ऑर्गेनाइज्ड मार्केट का हमने देखा आउटलुक इवन बेटर हो जाता है। ऑनलाइन सेल्स को बढ़ा सकते हैं जो आज की डेट में इनके लिए बहुत कम रेवेन्यू दे रहा है। प्रोडक्ट ऑफरिंग्स को और ज्यादा बढ़ाया जा सकता है, स्पेशली स्टडेड jewellery, जो डायमंड jewellery होती है उसके अंदर मार्जिन्स बेटर होते हैं, तो उनको ये एक्सपेंड कर सकते हैं। माई कल्याण नेटवर्क को और ज्यादा ये लेवरेज कर सकते हैं, क्योंकि आज की डेट में इनके लिए हाइपर लोकल जो इनकी स्ट्रेटेजी है वो बहुत अच्छी काम कर रही है। इनफैक्ट इन्होंने 2018 में माई कल्याण सेंटर्स से सेल करना शुरू कर दिया था, जिसकी वजह से इनके शोरूम्स पे फुटफॉल कम हो गया था। लेकिन वो स्ट्रेटेजी इन्होंने रिवर्स कर दी। माई कल्याण सेंटर्स को ये मेनली कस्टमर सर्विस सेंटर्स की तरह यूज करते हैं, लेकिन वो भी एक काफी अच्छी चीज है, वहां से भी इनको फुटफॉल्स मिलते हैं जो शोरूम्स में फुटफॉल्स में कन्वर्ट हो सकते हैं। इन्वेस्ट इन प्रोसेसेस, जैसा हमने पहले बात करी, आज की डेट में हर रिटेल कंपनी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है डेटा। तो ये जो टारगेट मार्केट सेगमेंटेशन है और जो कस्टमर्स का डेटा है, ये स्टडी बहुत करना जरूरी है। जिस तरीके से एशियन पेंट्स अपने डेटा को स्टडी करता है और इंप्लीमेंट करता है, वो चीज हर कोई रिटेल कंपनी स्टडी कर सकती है। अब अगर हम इनके थ्रेट्स की बात करें तो इमरजेंसी सिचुएशंस लाइक कोविड नाइनटीन, दोबारा से इनके लिए अगर ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है तो हमने देखा ऑफलाइन बिजनेसेस के लिए तो ये बहुत ज्यादा हिट हुआ है, वो एक बड़ा थ्रेट हो जाता है। इसके लिए तो मेरे ख्याल से अब हर कंपनी को प्रिपेयर होना पड़ेगा। सीजनल फ्लक्चुएशंस, गोल्ड Business या फिर ये जो jewellery Business है, स्पेशली जब वेडिंग्स आती हैं, फेस्टिवल्स आते हैं, तब ज्यादा चलता है। आप देखेंगे जुलाई अगस्त के टाइम में तो बिक्री काफी कम हो जाती है, तो ये एक थ्रेट हो जाता है। इसके लिए अगर ऐसे किसी Business में घुस सकते हैं, एक्सेसरीज में या दूसरे टाइप के Business में जहां पे इस तरीके के फ्लक्चुएशन कम हो, तो वो इनके लिए थ्रेट कंट्रोल करने वाला काम होता है। अगर गोल्ड के प्राइसेस हम देखें तो आप देखेंगे कि ये दो मेनली चीजों पे डिपेंड करते हैं। पहला तो इंटरनेशनल जो करेंसी फ्लक्चुएशन होता है उस पर डिपेंड करते हैं, जैसे कि US dollar to Indian rupee. दूसरा इंडिया की जो डिमांड सप्लाई डायनामिक्स है उस पर डिपेंड करते हैं। तो गोल्ड प्राइसेस ऊपर नीचे जाते रहते हैं, वो इनके लिए एक थ्रेट हो जाता है। चलिए अब हम IPO की डिटेल्स देखते हैं क्विकली। 86 रुपीस से 87 तक का प्राइस बैंड रखा गया है। बुक बिल्ट ये इशू है। issue size टोटल रखा गया है 1175 करोड़ का। फ्रेश इशू है जिसमें से खाली 800 करोड़ का। ऑफर फॉर सेल यानी कि Promoters और इन्वेस्टर्स अपना पैसा लेके बाहर हो जाएंगे करीब 375 करोड़ का। अब यहां पे थोड़ा सा हमें ध्यान देना होगा, 800 करोड़ हमने 3600 करोड़ के इनके डेट देखा था। अब ये 800 करोड़ से तो देखिए डेफिनेटली कुछ खास होने वाला नहीं है, लेकिन फिर भी हम देखते हैं कि ये 800 करोड़ कहां पे यूज करना चाह रहे हैं।
पोस्ट इशू market cap यानी कि कंपनी की जो इन्होंने वैल्यू लगाई है वो लगाई है करीब 8,900 करोड़ के आसपास। लॉट साइज रखा गया है 172 शेयर्स का, यानी कि मिनिमम हमें एक लॉट लेना है 172 शेयर्स का, जिसकी वैल्यू हो जाएगी करीब 14,900 rupees. Maximum retail investor 13 lots पे अप्लाई कर सकता है, 1,94,000 की इन्वेस्टमेंट हो जाती है। अब ध्यान से देखते हैं हम कि फ्रेश इशू का पैसा ये कहां यूज करना चाहते हैं। ये मेनली वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट्स के अंदर यूज करना चाहते हैं, तो डेट तो यहां पे भी कम नहीं हो रहा है, ये एक आज भी वरी बनी हुई है। अगर हम टाइमलाइन देखें तो ऑफर ओपन हो रहा है सिक्सटीन्थ मार्च को, क्लोज हो जाएगा एटीन्थ मार्च को, फाइनलाइज हो जाएंगे अलॉटमेंट ट्वेंटी थर्ड मार्च को, यानी कि आपको पता चल जाएगा कि शेयर्स मिले या नहीं। रिफंड हो जाएंगे आपके ट्वेंटी फोर्थ मार्च तक अगर आपको शेयर्स अलॉट नहीं होते हैं तो। अगर आपको शेयर्स अलॉट हो जाते हैं तो आपके डीमैट अकाउंट में शेयर्स आ जाएंगे 25 मार्च तक। लिस्ट हो जाएगी कंपनी 26 मार्च तक, जब ये हम ट्रेड कर पाएंगे इस कंपनी को। तो ये था हमारा अनबायस्ड रिव्यू kalyan jewellers के IPO से रिलेटेड। आई होप मैंने सारे पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स यहाँ पे डिस्कस कर लिए हों। फिर भी अगर कुछ छूटा हो तो आप मेरे को नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, और आपके क्या विचार हैं इस IPO से रिलेटेड, आप अप्लाई कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, और आपके रीजंस क्या हैं वो भी जरूर बताइए। बाकी के कम्युनिटी मेंबर्स को भी इससे हेल्प होती है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ। हो सकता है वो भी इस कंपनी में IPO में पैसा लगाने का सोच रहे हों। अगर आपके कुछ सुझाव हैं इस वीडियो से रिलेटेड या चैनल से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे से सब्सक्राइब करके अपने फोन में बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं अगले एक ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक सीखते रहिए, कमाते रहिए और हमेशा की तरह खुश रहिए।